नमस्कार मैं साक्षी साहनी बहुत स्वागत करती हूँ आपका आईपा में आईपा यानी All India Progressive Political Association ये कैसा मन्चे जो समाज के उध्धानों की बात करता है समाज की बुराईयों को निकाल के फेकने का काम करता है इनी विशो पर बात करने के लिए हमारे साथ समाजी कारेकरता उशा डिमरी जी मौजूद हैं बहुत स्वागत है मैं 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 सबसे पहले सवाल मिले है आईपा द्वारा एक मुहीम छिड़ी की है जिस में प्रगतीशील यानी Progressive समाज की बात करते हैं कैसे हम समाज में प्रगतीशीलता ला सकते हैं इस विशे पे बात करते हैं आपके हिसाब से मेम समाज में प्रगती शीलता केसे लाई जा सकती हैं। समाज में प्रगती शीलता तो बहुत तरीकों से आए सकती है लेकिन पहले हमें हमें उन समस्याओं को समाप्त करना होगा हमारी जो कानून विवस्ता है बहुत ही लचर है बहुत ही लचर हमारी दूसरी जो न्याय विवस्ता है उसके तो कहने ही कहा क्या मतलब एक न्याय को ल समाज स्वता ही रठीक हो जाएगा स्वस्थ हो जाएगा कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और समाज एक समस्तियाना तो आप यह लेजिए कि कानुवरस्ता इतनी लचर है कि आज भी हमें अपनी बेटियों को यह बोलना पड़ता है बेटा जल्दी घरा जाना बेटी क्यों पेंशन लगाते हैं और जो पात्र है उनकी पेंशन नहीं लगती है चाहो तो मैं आपको नाम से उधारन दे दूँ कि गरीब जो वाके में पात्र है उसको भटकाते हैं जाओ पौडी जाओ वहां से होगा श्री नगर जाओ वहां से होगा एक बुडिया विचारी कहां से जाएगी कहां से पौरिध जाएगी जबकि वो समाज के लाण विभाग उसी शहर में है इस तरह से मतलब हमकर मोदाओं सुदरते में वहां के करमचारी सुदरते हैं वह अपना जौब इमानधारी से करते हैं तो समाज इक समस्य आई तो धिरे धिरे अपने आप ही कम होंगी, समाज अपने आप प्रगर्टी करेगा बिल्कुल, बिल्कुल मैं कही ना कही हम ये भी देख सकते हैं कि विवस्थाओं का लचर होना तो कही ना कही एक बड़ी वज़ा ही लेकिन साथ में नौकर शाही जो बेहाल है ये भी एक बड़ा सवाल हो सकता है आज जनता सवाल तब जाकर पूछेगी जब जनता तक वो फैसलिटी जाएंगी वो जो आगे से सरकार कर रही है वो लास्ट व्यक्ति तक तो पहुँच ही नहीं रहा है कही चीज़े ऐसी हैं जो मुझे खुद पता नहीं है इसके लिए हकदारूं लेकिन मैं नहीं ले सकती हूँ तो मैं सवाल तब ही कर पाऊंगी जब मुझे उसके बारे में जानकारी मुझे पहुचेगी तो वो ये सरकार ने बहुत अच्छी अच्छी योज़नाइ बनाई है समाज के लिए देश के लिए लेकिन वो योजनाई तो पहुंच ही नहीं रही है ना समाज तक, समाज के आखरी गाउं तक नहीं पहुंच रही हैं, समाज के आखरी व्यक्ति तक नहीं पहुंच रही हैं, तो ये सब जो है, कानून विवस्ता को देखना है, समाजी की विवस्ता को देखना है, हमारे जो मं लोगों को यह देखना है कि उनके जिम्मेदारी है कि आखरी व्यक्ति तक हमारी योजनाई जाती है या नहीं जाती है बिल्कुल उश्यमाएम एक सवाल मेरा आपसे ये भी है कि हम देखते हैं कि जो भी लोग हैं समाजिक बुराईयों में जो मिलीन हैं उनको भी कही ना कहीं और जया विवस्ता है और बल्यून की हट पकड़ है। कानुन विवस्ता को यह कहते हैं कि कानुन हमारी जीब में है। तो गरीब आदनी को तो नया गहीं नहीं मिलता है। तो यह से लएके JET तक अगर गरीब यक्ति कहीं भी चला जाये। उसके लिए ना न्याय है, ना उसके हक हैं, ना उसको कोई फैसलिटी है, चाहिए वो एक इंजेक्शन उसको लगाना हो सरकारी हास्पिटल में, वो उसको नहीं मिलेगा, एक पहुछ वाले आदनी को पूरी फैसलिटी मिلेगे, बैड मिलेगा, और सब कुछ मिलेगा, गरीब आदनी को होस्पिटल से लोटा दिया जाता है बैड नहीं है दवाईया नहीं है इंजेक्शन नहीं है आपने कोरोना के टाइम में देखा ही होगा गरीब मारा मारा फिटता था और जिनकी पहुंच थी तो आप ठीक क्या रही है जिनकी पहुंच है उनके लिए कानून है जिनकी पहुंच नहीं है उनके ले कानून में वस्ता है ही नहीं अबिलकुन माम कहीना कई हम ये बी देख सकते हैं कि जब जो भी राजनितिक दल है क्योंकि के। समाच जो है राजनितिक दलों से जुड़ा है राजनितिक दल जिस तरह से काम करेंगे उसी तरह से कहिने के समाच चलेगा लेकिन राजनितिक दल कहिना की धरम के अधार पर लड़ाने की कोशिश कहिना की हर किसी को करते हैं हम देखते हैं जाती धरम कजबे की बाते होने लग यह एक नेया प्रचलन शुरू हो गया है तुमा मेरी को सारी फ्रेंड ही दूसरी जाती है धर्म कीथी हमें तो मतलब बियुय करते करते तक पता नहीं चला कि यह नहीद रह्मान है तो यह मतलब दूसरे धर्म की है हमारे घर आना जाना खाना पीना सब कुछ साथ में होता था लेकिन अभी अभी हम लोग ये नोट कर रहे हैं कि इस तरह से कोई भी महाओ लोग कोई भी आपस का जगड़ा हो धार्मी ग्रूप ले ले लेता है हमें जो हम पड़े लिखे लोग हैं हम समझ रहे हैं लेकिन जो तबका है जिसको मतलब जिसके कान भर दिया जाते हैं वहाँ पर वो लोग मतलब वो सीरे साथे लोग उस चीज़ को आत्म साथ कर लेते हैं कि हाँ हाँ ये ऐसा ही हो रहा है लेकिन जो पड़ा लिखा तबका है उस समझ रहा है कि क्या हो रहा है क्या होना चाहिए युवाओं से जुड़ा भी मेरा एक सवाल है युवाओं के लिए दो कही न कई विशे मेरे पास इस समय है पहला विशे तो ये है युवाओं में बढ़ती जो नशे की प्रबढ़ती है उसको क्यों सरकार कम करती हुई प्रशासन की जो सुविदा है उससे नहीं कम किया जाता क्योंकि देखें युवा जो है किसी भी देश का प्रदेश का रीड की हड़ी होती है और क्यों हम हर चीज के विवस्था बना लेते हैं लेकिन इस विवस्था पर कहीना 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 एक तो है मद्यनिशेद शराब नहीं पियो एक तरफ शराब के ठेके देती है उसके दो विवाग चलते हैं मद्यनिशेद विवाग भी खुब चल रहा है और आवंटन शराब की दुकानों का भी खुब हो रहा है तो और दूसरा यह है कि बच्चे हमारे आजकल डिप्रेशन में तनाओ में ज़्यादा हैं उन्हें लगता है कि नशा करके और शराब पिकर वो अपना तनाओ कम कर सकते हैं इसमें उनके परिवार को उनकी हैल्प करनी चाहिए और आजकल तो साइकलोजिस वगए रहा हैं बहुत सारे लोग हैं उनके पास मतलब माबाप माबाप की ही जिम्मेदारी है वो अपने बच्चे को देखें कि उनका बच्चा किस तरफ जा रहा है उसकी लाइन और लेंद किस तरफ जा रही है तो अगर माबापों की पकड़ अपने बच्चों के उपर से ही होगी तो बच्चा मतलब डिप्रेशन में नहीं जाएगा उसे किसी परक किसे सरकार नहीं गर पाई इसके अलावा जो भी हम शिक्षा की बात करें स्वास की बात करें प्रसफ के दौरान जब महीला को जो हुँ हस्पताल तक नहीं ली जाया जा सकता क्योंकि इत्या दूर ह हस्पताल है बुगॉलिक स्तिती का अटकले दे देते हैं उस चीस को इसको लेकर अंदोलन करें कि क्यों पहाडों की विवस्था उसी तरीके से हैं तो कुछ हो सकता है आप ये पूछ रही हैं कि मतलब चिकित्सा जो है सुवी दहाय हमारे गड़वाल में बहुत कम है हाँ आप सही बोल रही है कम है ये है हमारे राजनेतिक दलों की इच्छा शक्ती की कमी पैसे की कमी नहीं है इच्छा शक्ती की कमी है गवर्मेंट मतलब अपने मंत्रियों को फटाफट विभागों को चेंज कर रही है अगर कोई सोच भी रहा होगा तो वो उसकाम को करनी पाता है दूसरा हमारी प्राकरतिक समझ्या भी है कि हमारा गड़वाल है पूरा गड़वाल इस तरह से डैबलप है यह कुमाओ छेटरी कि मतलब हम लोग एक साथ सब कुछ वहाँ पर डैबलप नहीं कर सकते हैं हमारा एक एक मटीरियल शहर से गाउं की तरफ जाएगा लेकिन जो होना चाहिए था 21 साल में पूरा नहीं तो कम से कम आधा तो होता तो वही है मंत्रियों के पास इच्छा शक्ति की बहुत कमी है और इस वज़े से वह जगा जगा हॉस्पिटल्स नहीं खुल पाए और उसकी वज़ महीला घर से निकलने से संकोचित होती है उसके लावा हम कैसे सुनते हैं बहुत से जांद बच्चियों के साथ बलतकार होता है और इस तरफी की तवाम जो है अपराद महीला के साथ होते हैं इसके बारे में इचैना चाहिए इसके बारे में मैं शुरू में ही बोल चुकी हूँ कि हमारी कानून विवस्ता बहुत ही लचर है हम तो अपने बच्चों को ही कहते हैं कि टाइम से घर आये हैं वो घर पहुंचें तो महिलाओं के लिए प्रॉब्लम वाली बात तो ही कि हमारा जो पुलिस विवाग है जिसके उपर ये जिम्मेदारी है दूसरा हमारे अपने घर में खुद हिंसा हो जाती है महिला के उपर तो वहाँ पर भी मतलब व्यक्ति को समाज को कालोनी को सामने आना चीए कि भाई आपके घर में ये महिलाओं के प्रती हिंसा क्यों हो रही है हम इस बात को आगे लेकर चले जाएंगे और जो रहा चलती महिलाओं के साथ होता है कि चेन छीन लिए कुंडल छीन लिए ये हमारी कानून विवस्ता की कमी है पुलिस की इतनी भी कमी नहीं है कि मतलब यह कहा जाए कि विभाग में बहुत कमी हो गई है और मतलब इस तरह से तब यह सारी घटनाई हो रही है नहीं मैईलां को भी सतर करहना चाहिए और हमारी कानून व्यवस्था को भी सतर किराना चाहिए एक सवाल में मेरा ये है इसी विशे को लेकर कि कानून व्यवस्था सुधरती नहीं तो क्यों हम घर से ही उसकी शुरुवात करते क्योंकि मैं हम देखिए स्मार्ट फोन्स हर किसी के पास हैं स्मार्ट फॉन्स में हम देखते हैं कि तमाम चोटे चोटे बच्चे हैं अब अब तर चीजे देखते हैं गलत चीजे देके कहीना की मानसिकता गलत डेवलप होती है वो भी एक वज़ा है और दूसरी वज़ा जिसे आपसे ने अभी पहले वाले प्रशन में डिसकस किया था क कहीना की नशा भी इसकी एक मुखे वज़ा हो सकते हैं क्योंकि जो भी मुखे तोर पे अपराद होते हैं वो नशे की लत्मे होते हैं तो इसके लिए क्या कोई सक्त कानून होना चाहिए कि फोन्स को लेकर भी और नशे को लेकर भी ये भी कोई विकल्प हो सकता है देखो सा पारी फैमिली को जानती हूँ जहां बच्चे इंटर में पहुच गए हैं उन्हें अभी इस फोन के बारे में कुछ पता नहीं है उन्होंने लेंड ले रखें अपने बच्चों के लिए वो अपने दोस्तों से लेंड लाइन फोन से बात करते हैं तो एक अच्छी पाट चाल तो पहली पाठ्चालात में तो मावाप भी आते हैं, वोग उनके गुरू हैं, वही अपने बच्चो को समझाएं। कानून इसके बाद में आता है। कानून वस्ता होनी चाहिए कि बच्चो को इतनी चोटी उमर से फोन न दिया जाएं। लेकिन कोरोना ने तो सारे चोटे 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 बच्चों को भी ये फोन पकड़ा दिये हैं तो ये वक्त की मांग है कि बच्चे फोन से पढ़ाई करें लेकिन पढ़ाई करने तक ही उनको फोन दिया जाए उसके बाद ना दिया जाए बिल्कुल सही बात कहीं मैं मैं अपने की वक्त की मार है कि हमें फोन्स का तो उप्योग करना ही पड़े का और डिजिटल होना कहीं अगी गलत नहीं है लेकिन मैं मुझे जहां तक व्यक्तिक तोर पे लगता है कि अगर खुली सोच हो अगर हम सेक्स एजुकेशन अपने बच् तो यह तो बहुत इसमें तो मतलब अभी बहुत डिसकस चल रहा था अपर लेविल तरफे लेकिन जहां तक आप मुझे पूछ रही है तो हाँ यह शिक्षा आनी चाहिए लेकिन इतने चोटी हुमर में भी नहीं कि फोर्थ फिप्त के बच्चों को आप इस बारे में पानी चाहर हैं थोड़ा नाइंटेंट के बच्चों से आप अपराद की तरह नहीं जाएंगे एक ग्रहनी होने के नाते अगर मैं आप से पूछ हूं मैम 2022 विधानसभा चुनावाने वाले हैं तो एक ग्रहनी क्या चाहती है अपनी सरकार से एक ग्रहनी तो यही चाहिए अ हमें फैस्टिटीज मिलें टाइम पे गैस मिलें बिज्दी कंटीनियू मिलें पानी कंटीनियू मिलें स्वास्तिकी मतलब समस्या हैं जो हमारी हो जाती हैं वहां पर हमारे डॉक्टर हम को मिलें दवाईयां मिलें और सबसर के साफ सूतरी हो कच्रा ना हो बस मेरी तो यही जिसमें प्रगतिशील राजनीती की प्रगतिशील समाच की बात करते हैं, समाच के उधानों की बात करते हैं इस कोशिश के आप किस तरीके से देखती हैं और अगर इसे कोशिश के लिए आपका कोई मारक दर्शनाइपा को मिल जाए encontramos आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, इसमें आप मतलब महनत कर रहे हैं, आपकी इमानदारी इसमें है, आपकी इच्छाशती इसमें है, तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और सुझाओ में आपको क्या दूँ, आप सब लोग बहुत पड़े लिखें, समझदार हैं तो आगे क्या कहूं आपको शुब काम नहीं दे सकती हूं कि आप अच्छा अच्छा कारे करें और समाज के उत्थान के लिए जो आपकी भूमी का है उसको अच्छी तरह से निभाएं आईपा के साट जोने के लिए धन्यवाद आप सब का धन्यवाद ये थी सोचल एक्टिविस्ट उशा डिम्ली जी हमारे साट जिन्होंने विभिन मुद्व पर हमसे बाचीत करी साथ ने बताया कि समाच कल्यान तब हो सकता है जो हम अपनी सोच का कल्यान करें अगर आईपा का ये प्रयास आपको अच्छे लगता है तो मारी वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें